तो इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, इस क्वेश्चन में है कि find the sum of odd integers from 1 to 2001, मतलब 1 से लेकर के 2001 के बीच में ऑड इंटीजर मुझे फाइंड कर, ऑड इंटीजर लिखना है और उसका मुझे क्या फाइंड करना है बेटा, सम फाइंड करना है, यही फाइंड करना है ना, ठीक है। तो ऑड इंटीजर्स 1 से लेकर के 2001 के बीच में क्या होगा, 1 3 5 7 कहाँ तक जाएंगे बेटा, प्लस 2001 तक, ठीक है। अब हमें यहाँ से क्या करना है, सम फाइंड करना है। तो सम फाइंड करने के लिए सबसे पहले मुझे एन चाहिए। तो एन फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे बेटा, स्टेप 1 में ये फार्मूला यूज करेंगे, a plus n minus one into D, ठीक है, इस फार्मूले को हम यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ध्यान से देखेंगे ए की वैल्यू क्या होगा, ए मतलब फर्स्ट टर्म जो दिया हुआ है ये हमारा क्या हो गया, ए हो गया। T N is equal to कितना होगा, 2001 होगा, जो लास्ट वाला होता है टी एन होगा। अब एन की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, एन की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है और डी इक्वल टू क्या होगा, सेकेंड वाला माइनस फर्स्ट वाला, बोले तो डी की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, d is equal to 2 हो गया। तो हम इन सब की वैल्यू यहाँ पर स्टेप इक्वेशन 1 में पुट कर देते हैं। तो चलिए पुट करके देखते हैं क्या आ रहा है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पर हम जब पुट करेंगे तो क्या होगा, 2001 is equal to A, A की value 1 plus n minus one into D, D कितना है 2 है, ये 1 को इधर ले आ रहे हैं बेटा, इधर ला रहे हैं, तो 2001 minus 1 n minus 1 into 2 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 2000 इक्वल टू एन माइनस 1 हो जाएगा, एन माइनस 1 इंटू 2, तो n minus 1 is equal to कितना हो जाएगा 2, और ये कैंसिल हो जाएगा 1000 टाइम्स में, तो एन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एन इज इक्वल टू हो जाएगा 1001, और यही हमारा एन की वैल्यू होगी, ठीक है। अब एन की वैल्यू हमारे पास आ गई। अब हम क्या करेंगे बेटा, स्टेप 2 में सम फाइंड करेंगे। तो स्टेप 2 में सम का क्या फार्मूला होता है, अभी मैंने बोला कि सम का फार्मूला, सम का फार्मूला होता है बेटा n by two, two a plus n minus one into D होता है, यही होता है बेटा, यही फार्मूला हमें यूज करना है, n by two, two a plus n minus one into two. अब हमें यहाँ पे सबकी वैल्यू आ चुकी है, एन की वैल्यू कितना है बेटा, one zero one, sorry, one double zero one upon two, A की वैल्यू कितनी है, A is equal to already question में 1 था, प्लस एन, मतलब one zero zero one minus one into D, D की वैल्यू कितना है बेटा, टू है, यही है। अब इस इक्वेशन को सोल्व कर दीजिए और वही हमारा क्या हो गया, यही है, इसकी वैल्यू सबकी वैल्यू एन ए डी की वैल्यू मैंने पुट कर दिया। अब इसको जब सोल्व करेंगे बेटा तो आप जब इसको मल्टीप्लाई करके सोल्व कीजिएगा तो आपका आएगा, अगर हम सोल्व करके दिखा दें बेटा आपको तो यहाँ पे आ जाएगा one zero one upon two होगा इंटू यहाँ पर, अब हम इसको टू कॉमन ले लेते हैं दोनों में से, तो टू कॉमन लेंगे तो क्या होगा one plus one zero zero one minus one, यही होगा। ये कैंसिल हो गया बेटा और टू से टू कैंसिल हो गया, मतलब हमारा आ गया one zero one into one zero one, यही होगा। और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा one double zero two double zero one, और यही क्या है बेटा, यही सम का फार्मूला है, ठीक है, और यही सम का आंसर आ गया। तो हमने इस क्वेश्चन में क्या किया, सबसे पहले स्टेप वन में हमने एन फाइंड किया बेटा, हमने स्टेप वन में एन फाइंड कर लिया और उसके बाद सम के फार्मूले में पुट कर दिया और यही हमारा फाइनल आंसर होगा।
इससे आसान SOLUTION और कहीं नहीं।